शिकागो धर्म संसद में विद्यमान सभी व्यक्ति उस समय स्तब्ध रह गए जिस समय पर एक युवा सन्यासी ने चुनौती देते हुए कहा कि विश्व के सभी धर्म नदियों के समान हैं, जबकि सनातन धर्म और भारतीय संस्कृति एक महासागर के समान। जिस प्रकार विश्व की सभी नदियां अंतिम रूप से महासागर में विलीन हो जाती हैं, उसी प्रकार विश्व के सभी धर्म और सभी संस्कृतियां अंतिम रूप से सनातन धर्म के महासागर में विलीन हो जाती हैं। जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी लोगों का MPPSC Utkarsh के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर और मेरा नाम है विक्रमादित्य और आज के इस वीडियो में खास चर्चा करेंगे युवाओं के प्रेरणा स्रोत और पूरे विश्व को वेदांत का पाठ पढ़ाने वाले स्वामी विवेकानंद पर। वे स्वामी विवेकानंद जिनके ओजपूर्ण वक्तव्य से न केवल शिकागो बल्कि पूरा विश्व हिल चुका था। आज के इस वीडियो के बारे में सबसे पहले मैं विद्यार्थियों को बताना चाहूंगा कि यह वीडियो खास तौर पर आपके पेपर क्रमांक फोर्थ यानी कि दर्शन शास्त्र, मनोविज्ञान एवं लोक प्रशासन यानी जिसे आप एथिक्स के नाम से जानते हैं मुख्य परीक्षा में, उस विषय से संबंधित है। और उस पेपर के अंतर्गत जो पहली इकाई है वहां पर सत्रह विचारकों का नाम लिखा हुआ है और वहीं कहीं आप देखेंगे तो पंद्रहवें नंबर पर स्वर्णिम अक्षरों में नाम लिखा हुआ है स्वामी विवेकानंद का। तो मैं आपको बता दूं कि इस पूरे सेशन में जो हम चर्चा करेंगे उसमें चर्चा होगी स्वामी विवेकानंद के जीवन वृत्तांत पर, उसमें चर्चा की जाएगी स्वामी विवेकानंद के नव्य वेदांत पर, उसमें चर्चा की जाएगी स्वामी विवेकानंद के शिकागो उद्बोधन पर और अंतिम रूप से चर्चा करेंगे स्वामी विवेकानंद के द्वारा प्रदत्त दरिद्र नारायण का जो कॉन्सेप्ट है उस पर भी चर्चा करेंगे और अंत में जाकर देखेंगे कि अब तक आयोगों ने किस प्रकार के महत्वपूर्ण प्रश्न स्वामी विवेकानंद से पूछे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहली चर्चा पहले चरण में यानी विवेकानंद के जीवन वृत्तांत पर। तो जीवन वृत्तांत चूंकि परीक्षा के हिसाब से उतना महत्वपूर्ण नहीं होता है, लेकिन किसी व्यक्ति के विचारों को अगर जानना है तो उसके इतिहास में झांकना भी बहुत जरूरी है। तो चलिए जानते हैं। मैं आपको बताना चाहूंगा कि स्वामी विवेकानंद का जो जन्म है वो आज ही के दिन यानी कि 12 जनवरी अठारह में कलकत्ता में हुआ था। पिता अगर बात करें तो पेशे से वकील थे, नाम था विश्वनाथ दत्त, माँ का नाम था भुवनेश्वरी देवी। माता पिता का नाम और डेट ऑफ बर्थ उतनी महत्वपूर्ण नहीं होती है परीक्षा के लिहाज से जितना दर्शन महत्वपूर्ण होता है, लेकिन फिर भी हम चर्चा कर ही रहे हैं। पिता पेशे से वकील थे, माँ गृहिणी थी और साथ ही साथ बालक नरेंद्र जो थे उनका जीवन एक सामान्य बालक की तरह व्यतीत हो रहा था, यानी कि माता पिता की इच्छाओं में एक बच्चा हंस खेल रहा था, फल फूल रहा था। लेकिन देखिए समय को कुछ और ही मजबूत था। बचपन में जिस बालक के साहस के किस्से पूरे कलकत्ता में चलते थे, उस बालक के पिता की मौत के बाद वह बालक अचानक ही परेशानियों में घिर चुका था। और जब भी कोई व्यक्ति परेशानियों में घिरता है तो सबसे पहले उसके भीतर एक गुण आता है जिसे कहते हैं नास्तिकता। परेशानी अगर दीर्घकालिक हो, परेशानी अगर लंबी हो, तो व्यक्ति को ऐसा लगने लगता है कि उनकी परेशानियों के पीछे की वजह एकमात्र वो है, वो है ईश्वर।
यानी कि जब व्यक्ति परेशानियों में आता है तो नास्तिकता उसको घेरने लगती है, वह ईश्वर का विरोधी बन जाता है। सामाजिक जीवन में, पारिवारिक जीवन में और अपने प्रशासकीय जीवन में भी आप ऐसा आने वाले समय में देखेंगे कि जब व्यक्ति परेशान होगा तो वह निश्चित तौर पर ईश्वर को उसके लिए उत्तरदायी मानने लगता है। तो चूंकि स्वामी विवेकानंद भी मानव थे तो उनके साथ भी ऐसा होना लाजमी था और स्वामी विवेकानंद के भीतर भी नास्तिकता का आविर्भाव हो गया। चूंकि स्वामी विवेकानंद ने इस समय पर बहुत सारी पुस्तकों का अध्ययन किया, चूंकि दौर परेशानियों का था लेकिन अध्ययन का काफी शौक था, और प्रमुख जिन किताबों का स्वामी विवेकानंद ने अध्ययन किया उनमें श्री रामचरितमानस है, उपनिषद है, गीता है और साथ ही साथ हर्बर्ट स्पेंसर जैसे उन्होंने पाश्चात्य विचारकों को भी पढ़ा। चूंकि इतना पढ़ा तो मन में तार्किकता का आना भी स्वाभाविक था और जो व्यक्ति तार्किक हो जाता है वो उतनी आसानी से रूढ़ियों को या धार्मिक मान्यताओं को नहीं मानता, और यही हुआ स्वामी विवेकानंद के साथ। तार्किक प्रवृत्ति के हो चुके थे और अपने मित्रों के साथ में अक्सर पुजारियों को, पंडितों को, ब्राह्मणों को घेर लिया करते थे और उनसे लगातार एक ही प्रश्न पूछते थे कि क्या कभी आपने ईश्वर को देखा है। क्योंकि आप भी जानते हैं ईश्वर का दर्शन करना या दर्शन होना या दर्शन कराना उतना सहज नहीं है जितना लोग सोचते हैं। तो सभी ब्राह्मण उनसे कहते कि तुम्हारे ऊपर राजा राम मोहन राय का और ईश्वर चंद्र विद्यासागर का प्रभाव है, इसलिए तुम इस प्रकार की बातें कर रहे हैं। मैं फ्लैशबैक में जाना चाहूंगा और आप लोगों को बताऊंगा कि 1828 में राजा राम मोहन राय के द्वारा स्थापित जो ब्रह्म समाज था और उसके बाद में ईश्वर चंद्र विद्यासागर का नाम आपने सुना होगा। तो इस कारण से बंगाल में इस समय युवाओं की सोच जो थी वो आधुनिक हो रही थी और वे बदलाव का समर्थन कर रहे थे। तो तमाम प्रकार की जो कुरीतियां थीं, चाहे सती प्रथा हो या विधवा पुनर्विवाह का समर्थन करना हो, चूंकि समर्थन करना रूढ़ी नहीं है, लेकिन विधवा पुनर्विवाह पर जो रोक थी वह रूढ़ी के अंतर्गत आता था। तो इस प्रकार की जितनी भी रूढ़ियां थी उन रूढ़ियों का विरोध लगातार चल रहा था। युवा तार्किक हो चुका था और उस समय पर पंडितों की या ब्राह्मणों की शामत आई थी। और उसी दौरान स्वामी विवेकानंद की मुलाकात होती है एक वास्तविक ब्राह्मण से, एक वास्तविक पुजारी से, जिनका नाम था, आप सभी जानते हैं, स्वामी विवेकानंद के गुरु का नाम रामकृष्ण परमहंस। वही रामकृष्ण परमहंस है ना, जो वास्तव में अगर देखा जाए तो पुजारी थे बेलूर मठ के, एक सामान्य पुजारी थे, लेकिन सामान्य से दिखने वाला यह पुरुष एक असाधारण पुरुष है। नाम है रामकृष्ण परमहंस, जिनका वास्तविक नाम था पंडित गदाधर चट्टोपाध्याय। क्योंकि मैं यहां पर आपको बताना चाहूंगा कि परमहंस शब्द का शाब्दिक अर्थ होता है परमात्मा, जो कि वहां के मठ के पुजारियों के द्वारा इनको उपाधि दी गई थी। रामकृष्ण परमहंस से मुलाकात हुई और शैतान नरेंद्र नाथ दत्त, जो अभी विवेकानंद नहीं बना था, वो पहुंचा रामकृष्ण परमहंस के पास और पहुंच और वही पूछ डाला जो बाकी ब्राह्मणों से पूछते थे। पूछ डाला कि क्या आपने कभी ईश्वर को देखा है? रामकृष्ण परमहंस ने कहा कि हाँ, मैंने ईश्वर को देखा है, अगर तुझे भी देखना है तो मेरे पास आ जा। रामकृष्ण परमहंस के पास जैसे ही बालक नरेंद्र पहुंचा तो उस समय पर रामकृष्ण परमहंस ने कहा कि जा, अंदर चला जा, माता काली बैठी हुई है, वो तो जो जो मांगना हो वो मांग लेना। और कहा तो यह भी जाता है कि विवेकानंद जैसे ही अंदर गए तो माँ काली का जो विकराल रूप था, उस विकराल रूप को जैसे ही विवेकानंद ने देखा तो वह भी स्तब्ध रह चुके थे और शरीर पसीना छोड़ चुका था। खैर, माँ काली का दर्शन हो जाए उस दौरान कोई व्यक्ति कैसे मांगे, ये संभव हो ही नहीं सकता। लेकिन विवेकानंद का जीवन बदल गया। रामकृष्ण परमहंस की शरण में जैसे ही विवेकानंद आए, यानी बालक नरेंद्र आए, तो उनका जीवन भौतिकवाद से परे आध्यात्मिकता की ओर चला गया और अपना जीवन उन्होंने न्यौछावर कर दिया रामकृष्ण परमहंस के सिद्धांतों पर चलने के लिए। तो यहां से एक नई यात्रा शुरू होती है कि बालक नरेंद्र कैसे सच्चिदानंद के नाम से शुरुआत में जाना गया, बाद में विवेकानंद भी नाम पड़ा, लेकिन एक आ, सामाजिक जीवन व्यतीत करने वाला बालक नरेंद्र अब रामकृष्ण परमहंस के सानिध्य में आकर के सामाजिक जीवन या पारिवारिक जीवन से परे जा चुका था आध्यात्मिक और लोक कल्याण के मार्ग पर। चलिए आगे बढ़ाते हैं अगली यात्रा। अब देखते हैं कि स्वामी विवेकानंद का जीवन वृत्तांत, जो कुछ महत्वपूर्ण पहलुओं पर हमने चर्चा की, उसके बाद विवेकानंद के दर्शन या जीवन पर किस प्रकार से परिवर्तन देखने को मिलते हैं। विवेकानंद सबसे पहले आध्यात्मिक रास्ते पर जब आए तो उन्होंने सबसे पहले शुरुआत की भारत भ्रमण की। वैसे भी कहा जाता है शास्त्रों में कि देशाटन बहुत जरूरी है। आपने शायद बाहुबली मूवी भी देखी होगी, उस फिल्म में भी स्पष्ट तौर पर माता शिवगामिनी देवी अपने बेटे बाहुबली से कहती कि बेटा जाओ देशाटन करके आओ। यानी जो व्यक्ति राजा बनना चाहता है, लोक कल्याण करना चाहता है, संन्यासी बनना चाहता है, तो सबसे पहले उसे देश का भ्रमण करना चाहिए, क्योंकि जब तक वह देश का भ्रमण नहीं करेगा तब तक कैसे जानेगा कि पूरे देश में, समाज में किस प्रकार की परेशानियां व्याप्त हैं। विवेकानंद चल दिए देश का भ्रमण करने के लिए, तो उस समय पर एक काफी महत्वपूर्ण घटना है जो मैं आपके साथ में साझा करना चाहूंगा। स्वामी विवेकानंद बनारस के घाट पर बैठे हुए थे और उस घाट पर जब उन्होंने देखा कि देश में इतनी गरीबी है कि लोग दाह संस्कार भी नहीं कर पा रहे हैं, अंग्रेजों ने चूंकि कुछ ऐसे कानून लगा रखे थे, जंगल कानून जिन्हें आप कह सकते हैं कि लकड़ियां उतनी आसानी से नहीं मिल पा रही थी, तो वहां पर का, काशी पे या बनारस की मैं बात करूं तो वहां पर जो घाट था वहां लोग दाह संस्कार की जगह उस समय जल संस्कार कर रहे थे और सैकड़ों जो शरीर हैं, मृत शरीर हैं, जो शव हैं, वो गंगा जल में यूं ही बह, बहे जा रहे थे। उस दौरान एक नौजवान था, वो नदी को पार करते हुए और किनारे की ओर आने लगा। उस दौरान स्वामी विवेकानंद का तंद्रा, उनका ध्यान अचानक से टूटा और उन्होंने पूछा कि इतने सारे लोग बह गए, तुम कैसे वापस किनारे पर लौट आए? तब उस दौरान उस बालक ने कहा, उस नौजवान ने कहा कि मैं मरा हुआ नहीं हूं जो धारा के प्रवाह में बह जाऊं, मैं जीवित हूं और मैं धारा के विपरीत भी चल सकता हूं। यहां से स्वामी विवेकानंद को शिक्षा मिली कि जो मृत रोग रहते हैं वो समाज की कुप्रथाओं में, समाज की अनावश्यक परंपराओं में, समाज की अनावश्यक मान्यताओं में, समाज की रूढ़ियों में बह जाते हैं। लेकिन जो जीवित हैं, जीवित का आशय है जो मानसिक और आत्मीय रूप से जीवित हैं, वे समाज की प्रचलित कुप्रथाओं एवं अनावश्यक मान्यताओं के विरोध में भी जाकर के और कार्य कर सकते हैं। स्वामी विवेकानंद ने यहाँ से शिक्षा ली और उसके बाद में पूरे देश का भ्रमण करते हुए, गरीबी को देखते हुए हमारे भारत के सुदूर दक्षिण में यानी कन्याकुमारी पहुंच चुके और वहां पर जाकर के उन्होंने एक द्वीप पर, और कहा तो यह भी जाता है कि उस समय ईसाइयत का प्रभाव इतना ज्यादा था कि जो मल्लाह थे वो चूंकि ईसाई धर्म को अपना चुके थे तो एक सन्यासी को उन्होंने नाव में बिठाने से मना कर दिया। तो खैर ऐसी चुनौतियां विवेकानंद के जीवन में आती रहीं। विवेकानंद समुद्र को तैर करके पार किया और एक टापू पर पहुंचे जिसे आप आज के समय पर विवेकानंद द्वीप के नाम से जानते हैं। और उस द्वीप पर पहुंचने के बाद विवेकानंद ने दूर से जाकर के पूरे भारत को देखा। आप भी जानते हैं जब किसी एक वस्तु को आप अगर देखना चाहते हैं तो एकदम नजदीक रखकर देखने से अच्छा है कि थोड़ा दूर से देखें, तब तो उसकी वास्तविकता का आकलन आप कर सकेंगे। स्वामी विवेकानंद ने उस द्वीप पर रह करके जैसे ही पूरे भारत को देखा तो उनको एक बात तो समझ आ चुकी थी कि इस कोई सामान्य देश नहीं है, जिसके चरणों की वंदना स्वयं महासागर कर रहा है, वह देश सामान्य देश नहीं हो सकता। क्योंकि हमारे यहाँ पर कुछ कथाओं की मान्यता है और उनमें से एक कथा यह भी मिलती है कि जिन माता काली ने उन्हें बेलूर मठ में दर्शन दिए थे, वही माता काली भारत माता के रूप में विवेकानंद के सामने आई और उन माता को नतमस्तक करने के बाद विवेकानंद चल पड़े पूरी दुनिया को हिंदुत्व का, सनातन का, भारतीय संस्कृति का और वेदांत का पाठ पढ़ाने के लिए। समय आगे बढ़ा, विवेकानंद का जीवन भी आगे बढ़ रहा था और इसी दौरान एक खबर पूरे विश्व में फैल चुकी थी कि शिकागो में धर्म संसद का आयोजन होना है। और मजे की बात तो ये थी कि शिकागो धर्म संसद में इस्लाम को बुलाया, ईसाइयत को बुलाया, बुद्धिज्म को बुलाया, जैनिज्म को बुलाया, लेकिन नहीं बुलाया था हिंदुत्व को। शिकागो धर्म संसद में उस दौरान हिंदू धर्म को ना बुलाए जाने के पीछे का कारण ये था, चूंकि मैं आपको बताना चाहूंगा, विवेकानंद उस समय पर ठीक वैसे ही थे जैसे एक बिन बुलाया बाराती। अब आप जरा सोचिए, हम लगातार सोचते हैं कि इस्लाम धर्म की स्थापना किसने की, हम लगातार सुनते हैं कि ईसाई धर्म की स्थापना किसने की, बौद्ध धर्म की स्थापना किसने की, हम लगातार सुनते हैं। लेकिन मेरे मन में भी एक लगातार सवाल आता रहा कई वर्षों तक कि आखिर इस हिंदू और सनातन धर्म का संस्थापक मैं किसे मानूं, और उस प्रश्न का जवाब मुझे मिला भी, और उसी प्रश्न का जवाब चलिए हम आगे की कहानी में जानते हैं। क्योंकि उस दौरान हिंदू धर्म को पूरे विश्व में एक धर्म नहीं माना जाता था। कहा यह जाता था कि जो लोग पत्थरों की पूजा करते हैं, जानवर यानी कि बंदरों में और गायों में अपने देवताओं को देखते हैं, तो यहाँ की संस्कृति कितनी निकृष्ट होगी। ऐसा कहकर के हिंदू धर्म की मान्यताओं का मजाक पूरे विश्व पटल पर उड़ाया जाता था। परिणाम स्वरूप शिकागो जैसी विश्व धर्म संसद में हिंदू धर्म की तरफ से किसी प्रतिनिधि को बुलाया ही नहीं गया। लेकिन जब ये बात स्वामी विवेकानंद के शिष्यों को पता चली तो उन्होंने अपनी ओर से धन एकत्रित करके, और महाराजा खेतड़ी आदि का नाम आप सुनते हैं, और धन एकत्रित करके स्वामी विवेकानंद से प्रार्थना की कि आप जाएं और वहां जाने के बाद में हिंदू धर्म को एक धर्म के रूप में पूरे विश्व पटल पर पुनर्स्थापित करें।
विवेकानंद इस बात को मान गए और चल दिए। जहाज एक लंबी यात्रा के बाद, और उस बीच में भी काफी कहानियां मिलती हैं जो हम विद्यार्थियों के लिए जानना आवश्यक नहीं है, और विवेकानंद पहुंच गए शिकागो में। और आप जानते हैं कि जिस धर्म संसद में उनको जाना था, उस धर्म संसद का ना तो उनके पास में कोई आई कार्ड था, ना एंट्री का कोई माध्यम था। जैसे तैसे करके एक विदेशी महिला की सहायता से अपना नाम वहां रजिस्टर्ड कराया और फिर फिर उनका नंबर आया 11 सितंबर को बोलने का। क्योंकि ज्यादातर विद्यार्थी यही सोचते हैं कि शायद विवेकानंद शायद इसीलिए प्रसिद्ध रहे होंगे कि उन्होंने बोला था कि my American brothers and sisters. और आप भी जानते हैं कि शायद केवल इन शब्दों के माध्यम से विवेकानंद प्रसिद्ध होने वाले नहीं थे। ये शब्द तो परिचय मात्र है। विवेकानंद ने आगे क्या बोला उससे संबंधित प्रश्न जो है वो अभी MPPSC ने पूछा भी था। मैं आपको बता दूं, उस उद्बोधन की शुरुआत बेशक my American dear American brother and sister, यानी मेरे अमेरिकी भाइयों और बहनों से शुरुआत हुई, लेकिन उसके बाद जैसे ही विवेकानंद बोलना शुरू किए तो पूरा उद्बोधन आने वाले तीन दिनों में लगभग आठ से नौ घंटे तक चला। और उन आठ से नौ घंटे में विवेकानंद ने जो भाषण दिया वो पूरा भाषण था वेदांत से जुड़ा हुआ। क्योंकि मेरे जैसा तुच्छ प्राणी विवेकानंद के भाषण को अपने शब्दों में व्यक्त करे तो यह गलत होगा, लेकिन एक प्रयास तो हम कर ही सकते हैं संक्षेप में। विवेकानंद ने उस समय पर कुछ अपने भाषण में जो चुनिंदा अंश दिए उनके बारे में मैं आपको बताना चाहूंगा। विवेकानंद ने कहा सबसे पहले कि जिन्हें आप पंथ या धर्म समझ रहे हैं वे सही मायने में धर्म नहीं है। धर्म कभी, धर्म तो अविकृत है, उसमें कभी कोई परिवर्तन नहीं होता। धर्म अगर विकृत हो जाए तो वो धर्म नहीं है। उन्होंने कहा कि अगर मान लीजिए कि इस्लाम में से पैगंबर साहब को बाहर कर दें या कुरान शरीफ को बाहर कर दें तो इस्लाम की बुनियाद हिल जाएगी। ठीक इसी प्रकार से ईसाइयत पूरी तरह से टिकी हुई है प्रभु ईसा मसीह पर और बाइबल पर। अगर मान लीजिए इन दोनों ग्रंथों को, यानी इस्लाम से कुरान शरीफ शरीफ को और ईसाइयत से अगर बाइबल को अगर हटा दिया जाए, मैं अभी भी कहना चाहूंगा ये शब्द सारे विवेकानंद के, जिस समय पर उन्होंने सारे धर्मों को आईना दिखाने का कार्य किया कि बौद्ध धर्म पूरा गौतम बुद्ध पर टिका हुआ है, जैन धर्म महावीर स्वामी समेत 24 तीर्थंकरों पर टिका हुआ है, इस्लाम धर्म केवल पैगंबर मोहम्मद साहब और कुरान शरीफ पर टिका हुआ है, और ईसाई धर्म टिका हुआ है पूर्णतः आप जानते हैं ईसा मसीह पर और बाइबल पर। इन्होंने कहा कि हमारा धर्म किसी एक किताब या केवल केवल एक व्यक्ति विशेष पर आधारित नहीं है। हमारे यहाँ पर प्रत्येक व्यक्ति अपने आप में ईश्वर माना जाता है। हम मानते हैं कि हर व्यक्ति के भीतर ब्रह्म विद्यमान है और वह कह सकता है अहम ब्रह्मास्मि। हम नियाबत एक खुदाई का सिर कलम नहीं करते। दुनिया के सारे धर्मों में अगर आप आज भी देखेंगे, सऊदी अरब हो या कोई भी यूरोप का देश हो, आप सभी धर्मों में आप देखेंगे अगर किसी व्यक्ति ने यह दावा कर दिया कि मैं भगवान हूं, मैं भगवान हूं, तो उसका सिर कलम कर दिया जाएगा। क्योंकि चाहे इस्लाम हो और चाहे ईसाइयत हो, इन धर्मों की सीधी मान्यता है कि ईश्वर केवल एक है, उसे आप गॉड कहें या अल्लाह कहें। लेकिन हमारे भारतीय सनातन संस्कृति में ऐसा नहीं है। हमारी संस्कृति काफी महान है। हमारे यहाँ पर जिस व्यक्ति ने ईश्वर के विरुद्ध आवाज उठाई, हमने स्वयं उसको ईश्वर की मान्यता दी, चाहे वो भगवान महावीर हो जो शुरुआती जीवन में या मैं कहूं अपने उद्बोधन में अनीश्वरवादी प्रतीत होते हैं, या गौतम बुद्ध। हमने गौतम बुद्ध जिन्होंने खास तौर पर ईश्वर के विरुद्ध आवाज उठाई, जिन्होंने किसी पारलौकिक सत्ता को मानने से इनकार कर दिया, हमने उन्हें स्वयं विष्णु जी के नौवें अवतार की मान्यता दी। उनका मानना था कि भारत में इतनी सहिष्णुता है, केवल हम ही इतने सहिष्णु हो सकते हैं कि जो भारतीय धर्म में विद्यमान चार वेदों में कुरान को पांचवा वेद और बाइबल को छठा वेद भी मान सकते हैं। इतनी सहिष्णुता दुनिया के किसी धर्म में नहीं है। साथ ही जिन सभी धर्मों को आप धर्म समझ रहे हैं, वे धर्म नहीं, केवल एक रास्ते के समान है, केवल एक नदी के समान है। जिस प्रकार से विश्व की सभी नदियां अंतिम रूप से महासागर में मिल जाती हैं, ठीक उसी प्रकार से दुनिया के सारे दर्शन, आ, सारे धर्म और सारे पंथ अंतिम रूप से सनातन के महासागर में विलीन हो जाते हैं। यहाँ पर उन्होंने बताया कि हम जिस ब्रह्म की पूजा करते हैं वो केवल एक है, और हमारे यहाँ कहा गया एको ब्रह्म द्वितीय नास्ति। बावजूद उसके स्वामी विवेकानंद ने मूर्ति पूजा का भी समर्थन किया। उनका मानना था कि अनंत यानी इनफाइनाइट के बारे में एक सामान्य मानव की सोच नहीं समझ सकती, इसलिए हम अनंत को यानी निराकार को साकार करते हैं और उसकी आराधना करते हैं। और कहा कि मूर्ति पूजा में आराधना केवल मूर्ति की नहीं होती, मूर्ति पूजा में आराधना होती है मूर्ति में निहित मूल्यों की। यानी कृष्ण की मूर्ति बनाकर अगर हम पूछते हैं तो उसके पीछे छिपे रहते हैं कुछ राज, कि जिस प्रकार से श्री कृष्ण ने कंस का वध कर दिया, ठीक उसी प्रकार से हम एक ऐसी शक्ति की पूजा कर रहे हैं जो बुराइयों का अंत कर देंगे। विवेकानंद का मानना था, मैं धर्म उसी को मानता हूं जो आपको भीतर से शक्ति प्रवाहित करे, जो शक्तिहीन है वह धर्म नहीं है। और विवेकानंद के इस सिद्धांत को ही कहा गया नव्य वेदांत। तो चलिए अब थोड़ा सा नव्य वेदांत पर भी चर्चा कर लेते हैं। मैं आपको बताना चाहूंगा कि वास्तव में वेदांत उस दर्शन को कहा जाता है जो उपनिषदों पर आधारित है। और सामान्यतः MPPSC वाले विद्यार्थी इतना तो जानते ही हैं कि शंकराचार्य एक वेदांती विचारक थे। वेदांत दर्शन एक ऐसा दर्शन है जो मानव को परलोकवादी बनाता है, यानी पारलौकिक सत्ता में ज्यादा विश्वास करना और जगत को मिथ्या मानना, ये वेदांत दर्शन की कुछ शाखाओं में यानी अद्वैतवाद में देखा गया है। नव्य वेदांत वेदांत दर्शन की आधुनिक व्याख्या है। लगातार हम बात करें कि नव्य वेदांत क्या है, तो मैं फिर से बताना चाहूंगा कि वेदांत दर्शन की नवीनतम या आधुनिक या जो मॉडर्न एक्सप्लेनेशन है उसी को कहा जाता है नव्य वेदांत।
नव्य वेदांत और वेदांत में सबसे बड़ा अंतर यह है कि वेदांत दर्शन केवल एक ही सत्ता में पूजा की बात करता है, जबकि नव्य वेदांत मूर्ति पूजा का भी समर्थन कर सकता है। वहीं दूसरी ओर वेदांत दर्शन मानव को परलोकवादी बनाता है, नव्य वेदांत दर्शन मानव को इहलोकवादी बनाता है, उसी लोक में रहने की बातें करता है, दोनों के बीच में सामंजस्य बिठाने की कोशिश करता है। वेदांत दर्शन ईश्वरीय आराधना में विश्वास करता है, जबकि नव्य वेदांत ईश्वरीय आराधना मानव के भीतर ढूँढने की कोशिश करता है। नव्य वेदांत में अंतर्निहित होता है ह्यूमैनिज्म, जिसे मानवता कहा जाता है। स्वामी विवेकानंद ने इसी कॉन्सेप्ट के आधार पर एक नया दर्शन प्रतिपादित किया, जिसे कहा गया दरिद्र नारायण। आप समझ सकते हैं दरिद्र नारायण के बारे में। दरिद्र मतलब गरीब और नारायण मतलब ईश्वर, यानी कि विष्णु जी। अब दरिद्र ही नारायण है। विवेकानंद का नाम नारा था नर सेवा नारायण सेवा, यानी दरिद्र की पूजा नारायण की भांति करो। अगर आपने एक गरीब की मदद कर दी, एक दीनहीन वंचित वर्ग के किसी व्यक्ति की मदद कर दी, तो ये सही मायने में देखा जाए तो नारायण की सेवा होगी। ईश्वर की सेवा करने से अच्छा है एक गरीब मानव की आप सेवा करें, और गरीब मानव की सेवा करेंगे तो अंतोतगत्वा वह ईश्वर की सेवा ही होगी। और इस नव्य वेदांती विचारक ने यहाँ पर अपना एक सिद्धांत प्रतिपादित किया, जैसे दरिद्र नारायण, नर सेवा नारायण सेवा, या इसे आप समाजवाद के नाम से भी जान सकते थे। इस प्रकार से विवेकानंद ने अपने पूरे जीवन में घूम घूम कर न केवल वेदांत का प्रचार प्रसार किया, बल्कि भारत माता का कॉन्सेप्ट देकर भारतीय क्रांतिकारियों के लिए एक नवीन मार्ग प्रशस्त भी किया। कहा तो यह भी जाता है कि स्वामी दयानंद ने जिस भूमि को तैयार किया था, उस भूमि पर चढ़कर बांग देने का कार्य, उस भूमि पर चढ़कर दहाड़ने का कार्य अगर किसी के द्वारा किया तो वो स्वामी विवेकानंद के द्वारा किया गया। चूंकि संक्षेप में अगर बात करें कि स्वामी विवेकानंद के शिकागो उद्बोधन की क्या उपयोगिता रही, तो हम सब जानते हैं पूरे विश्व में अगर वसुधैव कुटुंबकम को साकारित किया जा सकता है तो स्वामी विवेकानंद के शिकागो उद्बोधन से साकारित किया जा सकता है। वहीं दूसरी ओर सनातन भारतीय संस्कृति को पूरे विश्व पटल पर आ, आ, सामने लाने का काम अगर किसी संसद में हो सका हो चुका तो वो वो था शिकागो धर्म संसद। चलिए, तो स्वामी विवेकानंद के नव्य वेदांत, उनके दरिद्र नारायण और साथ ही साथ उनके शिकागो की उद्बोधन के बाद अब हम जानने की कोशिश करेंगे कि विवेकानंद से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न अब तक आयोग ने कौन-कौन से पूछे हैं। उन प्रश्नों में देखिए, अभी हाल ही में जो MPPSC की परीक्षा हुई उसमें प्रश्न आया कि विवेकानंद के प्रसिद्ध शिकागो व्याख्यान और आज के समय में उनकी प्रासंगिकता पर प्रकाश डालिए, इस प्रकार का प्रश्न आया है ना। स्वामी विवेकानंद के भाषण में कौन सा शहर प्रसिद्ध था? स्वामी विवेकानंद के अनुसार समाजवाद का अभिप्राय बताइए। स्वामी विवेकानंद किस लिए जाने जाते हैं, ठीक है। और ये जो प्रश्न आप स्क्रीन पर देख रहे हैं ये अभी यूपीएससी और यूपीपीसीएस, चूँकि यूपीएससी 2021, 2023 और 2020 में इस प्रकार के प्रश्न पूछे गए। ये वही स्वामी विवेकानंद हैं जिन्होंने न केवल शिकागो धर्म संसद में हिस्सा लिया, बल्कि इसके बाद में पेरिस भी गए, दुनिया को वेदांत का पाठ पढ़ाया और उसके बाद में सबसे महत्वपूर्ण बात कि भारत जब लौटे तो महज नाइन थर्टी नाइन यानी उनचालीस वर्ष की आयु में इनकी मृत्यु हो जाती है। क्योंकि मृत्यु कहना उचित तो नहीं है, क्योंकि ये वे विभूतियां हैं जो पृथ्वी पर चक्कर लगाने के लिए आती हैं और 39 ईयर तक भारत को विभूषित करने के बाद विवेकानंद की मृत्यु बेलूर मठ में हो चुकी थी। समय था 4 जुलाई 1902। ऐसी महत्वपूर्ण जानकारियां और विवेकानंद से संबंधित प्रश्नों को अच्छे से लिखना सीखने के लिए अगर आप चाहते हैं कि आपकी तैयारी बहुत अच्छी चले तो आप उत्कर्ष को ज्वाइन कर सकते हैं और उसके बारे में भी आप ना केवल देखें, अपने मित्रों को भी बताएं। MPPSC सफलता बैच मेंस 2023 यानी मार्च को टारगेट करते हुए कम समय में बेहतर तैयारी और उत्तर लेखन के साथ ये शुरू की, शुरू हो चुका है 3 जनवरी से। अगर आप रिसेंटली मेंस देना चाहते हैं और आपकी तलाश अगर अधूरी है तो उत्कर्ष आइए, तलाश आपकी पूरी हो जाएगी। साथ ही साथ एकलव्य बैच, ये मतलब बहुप्रतिष्ठित योजना है उत्कर्ष की और आप सभी जानते हैं कि लाइव फ्रॉम स्टूडियो बैच रहेगा और आप घर बैठकर बहुत अच्छी तैयारी कर सकते हैं। और एकलव्य बैच के फीचर्स के बारे में अभी यूट्यूब पर भी आपको विस्तार से देखने को मिल जाएगा। तो ऐसे कई बैचेस जो है उत्कर्ष में अभी आ, मैं अगर बात करूं तो विद्यार्थियों के लिए नए नए लाए जा रहे हैं। और साथ ही साथ विवेकानंद का एक प्रसिद्ध कथन है जो युवाओं का प्रेरणा स्रोत बना हुआ है, उठो जागो और लक्ष्य प्राप्ति तक मत रुको। इस कथन को केवल किताबी ना बनाएं, अपने जीवन में आत्मसात करें। और विवेकानंद ने जो स्वप्न देखा था एक ऐसे भारत में, एक ऐसे भारत का जहां युवाओं में ओज हो, शक्ति हो, सामर्थ्य हो और लोक कल्याण की भावना हो। तो चलिए मिलकर इस भावना को साकारित करने का प्रयास करते हैं। धन्यवाद।